यूबी के गॉंडा में कारोबारी का अग्वा बच्चा बरामत मुर्भेड के बाद स्टेफ ने खब्जे से छुडाया पुलिस ने महिला चवी पांडे और पती सूरज पांडे साई चार लूंग को गिरफतार किया स्टेफ को दू लाग के इनाम का एलान गॉंडा केस में ओडियो आया सामने चवी पांडे ने धमकाते हुए पैसे मांगे और दिया कानपूर वाले कानड का हवाला फोन पर चार करोड रुपाई की फरौती देने की माँ पुलिस में ज़ाने पर बच्चे की हत्या की धमकी सुरक्षत कही जाने वाली बानल जिल की खुली पोल मोटी चार देवारी को फांड कर फरार होए क्या दी मेरट के डबल मुर्डर केस में मुक्या आरूपी शमशाद की संपत्ती की हो रही है जांच पत्नी की गरफतारी को लेकर एक टीम बिहार रवाना एक माईला और इंस्पेक्टर क्राइम के बीच वाइरल हुए ओडियो की हो रही है जांच इंस्पेक्टर क्राइम को किया लाइन हासर दिल्ली की वीबी आईपी इलाके लोधी स्टेच में कल रात बोली चलने से हरकम CRPF के जवान ने CRPF के दूसरे जवान को मारी गोली गोलीकान में दोनों जवानों के मौत दोनों के बीच होई थी पहासुल शुनगर के रन्वी घड में आतंकियों से सुरक्षबलों की मुद्भे मारे गए दो आतंकि कानपूर के संजीत आदव हत्यकान में CMU आदितनाथ की बड़ी कारवाई SP अपढ़ना गुपता और डेप कानपूर के संजीत आदव हत्यकान में CMU आदितनाथ की बड़ी कारवाई SP अपढ़ना गुपता और डेपटी SP समें 4 अपसर सस्पेंड ADG करेंगे संजीत यादव हत्यकान की जांच परिवार ने पुलिस पर लगाया है प्रोथी के पैसे हजम करने का आरूप 22 जोन को हो था संजीत यादव का अफ़रण बहन का आरूप पुलिस के कहने पर 30 लाक रुपए देने के बाद भी नहीं मिला भाई अफ़रण कान के दो आरूप्यों की गिरफतारी से हुआ संजीत की मौत का खुलासा आरूप्यों का दावा गला दबा कर नदी में फेका कानपूर कान पर यूपी में फिर भड़की सियासाथ पुलिस ने कानपूर जाय रहे प्रदेश कॉंग्रस अधेव शर्जे सिंग को रोका कानपूर कान पर प्रयंका ने योगी सरकार को घेरा त्वीट कर कहा यूपी में दम तोड रही है कानून व्यवस्था संजीत के परिवार को पांच लाग की मदद देगी समाजवादी पार्टी अखिलेश यादर ने योगी सरकार पर उठाए सवाद कानपूर कान में मायवती ने भी मुख्यमंत्वी योगी आदत्तिनाथ को घेरा कहा यूपी में जंगल राज मुटभेड में मारे काए क्यांग्स्टर विकास दूबे का एक और आउडियो सामने आया परार होने की दौरान साथियों से फोन पर मांग रहा था मदद ग्यांग्स्टर की उजेन पहुँचने से दो दिन पहले कहा है आउडियो मुंबई AGS की गिरफ में आये गुड़न के बारे में बार बार पूछ रहा था विकास आज यूद्या जाएंगे मुक्ति मंदरी योगी आदे तरनाथ पांच अकस कुरा मंदर भूमी पूजिन की तग्यारियों कर लेंगे जॉइस महराश में बखरीद की गाइडलाइंस पर सियासते इस कॉंग्रिस नेता नसीम खान ने सीम को लिखी चिठी कहा संकेत कुर्बानी को तयार नहीं देश में कोरोना का कहर जारी 24 गंटे में बढ़े 48,900 से ज़्यादा मामले देश में 24 गंटे में कोरोना से 757 लोगों की गई जान अब तक 31,300 से ज़्यादा लोगों की जाचिकी है जान देश में अब तक फुल 13,36,000 से ज़्यादा कोरोना की मामले 24 गंटे में कोरोना के 32,000 से ज़्यादा मरीज स्वस्थ देश में गरीब साथे आठ लाग लोग बिमारी को दे चुके हैं मात इस समय चार लग चपन हजार लोग अट देश में एक दिन में चार लग वीस हजार लोगों का कोरोना टेस्ट स्वास्थ विभाग ने दी जानकारी करनाटे की राचुर में फ्लैश फ्लड की तेजधार में फसा एक शक्स रस्क्यों के साहरे किया गया रस्क्यू लहरू के बीच से सुरक्षत निकाला गया पाकड में जान जोखे में डाल कर लोग कर रहे हैं दरिया पार ट्यूब और बांच की नाव पर बाइक ले जाते नज़राय लोग मुजफर कुर में सैलाब का संकर्धा मुखिल की नाव बना कर पानी से बचने का जुगार बेगुल साराय में जगए जगए लगाय गए संसद और केंद्रे मंतरी गिराज सिंग की लापता हुनी की पोस्टर पता बताने बाले को 10,000 रुपाई का एना राज़सान के सियासी ड्रामे में नया खमसान वधान सबा सत्र पुलाने को लेकर मुखिमंतरी और राज़पाल में जगए लेकर राजभवन में घंटों तक टटे रहे कॉंग्रिस की विधायक चम करना रे बास राज़पाल ने धरने पर बैटे विधायकों सिकी बात कहा सुप्रीम कोर्ट में है मामला नयाजा करना पड़ेगा वचार विमर्श राज़पाल से बाहर आकर मुखिमंतरी अशोग गहलोत ने दिया समधान का हवाला कहा क्याबिनेट के फैसले को मानने के लिए बात दे है राज़पाल आपका समधान एक पद है शपद लिए है अपनी अंतरा आत्मा के आदार पर शपद की जो भावनों होती उसका आदार बना के फ्यांतला करें राजभावन से होजयल पहुंचे कॉंग्रस की विधायक यहलोत में बुलाई थी क्याबिनेट की बैठक आगे की रननीती पर ओड़ी ये चर्शक राजभावन में गमासान पर भढ़की बीचपी कहा आलात बेकाबू तैनात की जोए सी आर पीएफ सुम्मार से विधान सभा का सत्र मुलाने चाहते है अशोगहलोत सूतर के हवाले से खबर कोरोना संकट के चलते राजपाल नहीं दे रहे सहनती सेम शोगहलोत ने लगाया राजपाल पर दबाव होनी का आरौग कहा जनता ने राजभावन का घेराफ किया तो हम जम्मेदार नहीं पूरी प्रज़र की जनता अगर राजभावन को घेरने के लिए आ गई तो हमारी जम्मेदार नहीं होगी राजसान हाइकोट ने पाइलेट गुट को दी बड़ी रहा तियाचका को मानस सही स्पीकर की कारवाई पर लगाया स्टेट पाइलेट खेमे की आचका पायर आगे भी जारी रहेगी सुनवाई हाइकोट में केंडर सरकार को पक्षकार बनाने पर दी मज़ूरी हाइकोट के फैसले को सुप्रीम कोट में सुनाओती देंगे स्पीकर सीपी जोशी सुप्रीम कोट में पहले ही जारी है सुनवाई राजस्तान के सियासी रण को लेकर कॉंग्रस ने वीचेपी को घीरा कपल से बल बोले लोगतंत्र की नई परिभाषा गड़ी जा रही है दिल्ली में पब में चल रही हुकका पार्टी पर पुलिस का चापा 23 लड़के लड़कियों को गिरप्तार किया गया बारबंकी में संदिक धालत में पती पत्नी की मौत पुलिस को कर्स की वज़त से जान देने का शक्त बारा बंकी में जमीनी विवाद मिल्सा के भाईयों में फूनी संखर छोटे भाई ने बड़े भाई को पीट-पीट कर उतारा मौत के घर हमीरपूर में 14 साल के छात्र ने फांसी लगा कर दी जान ऑनलाइन के लज़ाने वाले मोबाल गेम में हार कर मौत को लगाया कर ले जालाउन में 30 साल के किसान ने फांसी पर लटक कर दी जान आर्थिक तंगी की वज़े से खुद कुशी अर्दोई में प्रेमी जोडे ने एक ही दुपट्टे में लगाई फांसी शादी का वरोध करने पर लिया फैसला दिल्ली के चतरपूर कुरेंटीन सेंटर में आबालक मरीज से रेट की वार्दा दोनों आरूपी भी संक्रमें अमरिस्टर के होटल में विदेशी लड़कियों के साथ धरे गए नौ यूबक मसाज सेंटर में रेट की दोरां गिरफ्तारी जीन में दिल दहला देने वाली वार्दात पांच बेटियों की हत्या की आरोप में एक शक्स किरफ्तार सोनीपत में तेल मिल में लगिया आस्मान में दिखा धुए का गुपार शिन्वारा में धार के बीट सेलफी लेने के चक्कर में फसी दू लड़कियों की आफत में आई जान चट्टान पर घंटो फसे रहने के बाद किया गए रिस्प्यू सेहोर में जूरदार बारश के बाद बीट शहर में बाड़ जैसे हाला चावकोपत बहती धार में बहे गई मोटर साइक लिए बावेकुर में पानी की मार्व से धेर होई स्कूल की इमारत चारों तरफ से बाड़ में घिरने के बाद धार में समाई बिहार की मुतियारी में गंड़क के उफान से तटबन धराशाई गाउं में गुसा सलाव सीता मड़ी में नेपाल बोज़र पर तूट गया पान दरजनों पंचायतों में भरा पानी समस्थिपुर में रेलपुर के उपर पहुचा बागमती नदी का पानी ट्रेनों को किया गया डायवोर्ट तरबंगा में बार से बेहाल हुए सेक्डो परिवार रेल लाइन के किनारे बनाया अशियाना बार ने बिगाड़ी कुर्वी चंपारन की सूरत प्रभावत अलाखों में रेस्क्यू आपरेशन चला रही एंडियर एफ की टीम जोरदार बारश ने बेहार की राइस्थानी को किया बेहाल दैनपुर के पोश इलाके में गुटनों तक भरा पानी मियार के गुपाल गंज में बांदे तूटने से आफ धायवे पर उत्रा समंदर मियार, यूपी और असम के बाढ़गरस इलाकों को राशुबती की मदब रहाग सामवरी से लदे च्वक्रवाना असम में बाढ़ से अब तक पिचानवे लोगों की मौत 28 जिलों में 10 लाक से ज्यादा परिवार प्रभावत असम के नगाओं में भारी बारश के चलते खोले गए, कादवी बान के गेट जलमगन हुए सेक रुकाओ बाढ़ में रुबाक आजरंगा नैशन पाक, जानवरों को सुरक्ष जगों पर पहुंचाने में चुटा पाक प्रशास असम के सोनितपूर में भी हालात कभीर, बाढ़ में गुम हो चुकी हैं सड़कियों और पोई कोरोना काल में आर्थिक विकास का लक्षा हासल करने में असफ़ल रह सकती सरकार महमारी ने बिगाड़ी आर्थिक अनुमालूं का गणत अर्वाई ने ओटो लोन में गड़बड़ी के मामले में HDFC बैंक से मागी जानकारी कहा, इंट्रिनल जांच की पूरी जानकारी मोहिया कराए मैनुफैक्टरिंग को बढ़ावा देने के लिए सरकार ने तक्यार की नहीं उचना, पांच सेक्टर्स की उतबादन को बढ़ावा देने पर कर रहे हैं काम मोकेशमबानी की R.I.L. ने बनाया एक और रेकॉर्ड, दुनिया की 48 में सबसे मुलेवान कंपनी बनी रूलाइंस इंडस्ट्रीज फेस्बुक की तरह हैं, अमजन करें की मुकेशमबानी से डील, प्रॉलाइंस वीटियल में खरीब 10 फीज़ी हिस्सेदारी खरीदनी की उचना